नमस्कार दोस्तों देश की बात में आप सब का स्वागत है दोस्तों आज मैं एक पहुत ही महत्रपूर्ण मुद्देपर बात करने वाला हूं आपसे बढ़मोज के जो इंजिनियर है निशान्त अगरवाल उनकी कृत्तारी हुई है DRDO में जो डिफेंस एकुपमेंट मनाती ह जो की डिफेंस भारत की जो रक्षा कंत्र है उसके रिडिर की हटी मानी जाती है क्योंकि सारी कुपमेंट वहां बनते हैं रिसर्च वहां होता है वहां के एक इंजिनियर पाकिस्तान के ISI के हानी ट्रेप में फंच जाते हैं ये बहुत बड़ी बात है हानी ट्रेप को समझ भाते हैं वहां की ब्हुमिका होते हैं या महिलाओं के ID पर कुछ ठीव होते हैं वह ऐसे-एसे बाते करते हैं मन लुभाने वाली बाते जिनकी बातों में बड़े-बड़े पढ़े लिखे लोग इंजिनियर देख लिजिए अभी जो इनकी ग्रिवतारी हुई है निशान अगरवाल इंजिनियर और देश के परसीद इंजिनियर युवा इंजिनियर है वो हनी ट्रेप में फज गए तो हनी कह सकते हैं हनी जैसे की सब्द से लगा है मतलब कि प्यार महबत इवें सेक्स की बाते होती है चैटिंग पर और बात बात ही बात में यह दोस्ती ऐसा इंफ्रमेशन शेयर कर देता है जो उसे नहीं करना चाहिए यह दुर्भागे की बात है कि देश का एक युवा इंजिनियर इस तरह के मामले में फंस जाता है हारा कि पहली बार नहीं इस लंबा चोड़ा इतिहास है दोस्तों जैसे कि हम मोवीज में देखते हैं कि हमारे ज दूसरी ताकतों विदेशी ताकतों के इंफ्रमेशन लेके आते हैं भारत वैसा ही पाकिस्तान या दूसरे देश भारत के जो सिक्रेट इंफ्रमेशन है लेने की कोशिस में लगे रहते हैं और और इसके लिए गलत रास्ता भी अख्तियार करते हैं जैसे कि हनी ट्रेप में भारत की जो उच्छे पदों पे बैठे है जिनके दिमाग में सिक्रेट इंफ्रमेशन है जिने सिक्रेट इंफ्रमेशन सौपा जाता है वो लोग इस चकर में फज जाते हैं दोस्तों मैं नाम लूगा इससे ठीक पहले अभी कुछ ही महीने हुए फैवरी महीने में एक बड़ सेक्स चैक में फज गयते हैं आई एस आई के एजेंट थी वो जो फेस्बूक फ्रेंट थे हैं और इस तरह कई इंफ्रमेशन उन्हें शेर किया जो कि सेंसिटिव था देश की सुरक्षा के मामले में और उनकी गिरिफतारी हुई यह बिल्कुल खेद की बात है सरकारों को और सतरक रहने की जरूरत है इस तरह का वाक्यांस और आगे नहीं हो दोस्तों मैं इतिहास में ले जाएंगा कि कब-कब कौन-कौन से सक्स गिरिफतार हुए क्योंकि यह कोई नई बात नहीं है हानी ट्रेप में लोग फस जाते हैं थासकर जो जासूस होते हैं दोस्तों मैं क्या और याद दिलाना चाहूँँगा 2010 का मावला जोकी माधूरी गुपता ऊफिसर थी महिला है उनकी क्रिफतारी हुई थी हेड्लाइन बनना था मुझे याद है toughest दी 2010 में वेडिफ कुछ सक्टम później शेइर किया था जोकि उनको शुक्विंदर सिंग जो कि रसिया में पोस्टेट थे मॉस्को में उन्होंने भी सिकरेट इंफ्रमेशन शेर किया जिसके वज़ा से उनको वापस इंडिया में बुला लिया गया जोस्तों 2008 में दसाल पीछे आपको ले जाओंगा और 2008 में भी मामला आया था जिसमें मन मोहन शर्मा जो की रो के अधिकाड़ी थे हैं बीजिंग में उनके अपॉइंटमेंट हुआ था बीजिंग में भारत के लिए काम कर रहे थे लेकिन वह एक चाइनीज ट्रांसलेटर के चकड में पर गए और फिर वही हुआ जो नहीं होन चाहिए था उन्होंने भी कुछ सिक्रेट इंफ्रमेशन शेर किया जिसके वज़ा से भारत सब्सक्राइब को वापस इंडिया बुलाना पड़ा दोस्तों 2007 में एक मामला आया था रवी नायर रवी नायर रवी नायर जोकी आरेस के ऑफिसर थे हैं आरेस भी रो की तरह ही रिसर्च एंड अनलेजिस सर्विसेस इसमें इसके अधिकारी थे रवी नायर वह होंग कॉंग में पकड़े गए थे उन्होंने भी अपनी गर्फेंड के साथ एलिजिटली सिक्रेट इंफ्रमेशन शेयर किया था जिसके बज़ा से उनकों वी वापस बलाना पड़ा उनकी बारती अजन्सी रॉप लेकिन इस तरह के मामले आने से अजन्सी की बदनामी निश्चित्रूप से होती है दोस्तों 2004 में एक मामला आया था रबिंदर सिंग यह भी रॉप के अफिसर्स थे इन्होंने यह 2004 का मामला है इनकी स्टोडी बहुत दिलचस्प है यह रॉप के ए जोइन कर लिया रॉप के अधिकारी होते हुए आपके पहुत सारी इंफ्रमेशन होगे जो अमेरिका के हांतों में नहीं जाना चाहिए था भारत की सुरक्षा को देखते हुए लेकिन उन्होंने जोइन कर लिया नेपाल के रास्ते भागे थे इसकेप किया था उन्होंने नेपाल के रास्ते भाग कर अमेरिका में जाकर को जॉइन कर दिया है 2004 का मामला रविंदर सिंग अधिकारी का नाम था रॉक एजेंट थे हमने 180 के दसक में एक अशोख सैथे हुआ करते थे उन्होंने भी देश के साथ कहा जाता है कि गदाली किये थे और कही सारे इंफ्रम में आगे भी लेती हैं में रिसर्च कर ला था मैं पढ़ रहा है लो देश के पहदे ऑने शाहार्व करते हूं ले विब लिजर्च सब्याठर के अपार कि जवालाल जवालल नेरू ने खुद अपने ऑफेशल को चेताया था कि वो सतर्क रहें और एलर्ट रहें ताकि इस तरह के होनी ट्रेप में ना फसें दोस्तों आज के दोर में भी इमंदार अधिकारियों की बहुत कमी मैं कह सकता हूं तभी इस तरह के वाक्यां सामने आ रहें लेकिन लगरें मारी होगें यहेंEmndiari से ही देश आगेबड़ता है तो हमें आशा करना चाहिए क्या छोबी जासूस हैं जो भी अधिकारी है हाला कि वह अधिकारी हमें आखों से नहीं दिखेंगे जो जासूस लोग होते हैं वो सिक्रेट रूप से काम करते हैं लेकिन देश की सुरक्षा उन्हीं के हाथों में होता है तो हमें और आपको आशा करनी चाहिए कि इस तरह का मामले मामले और ना आये पुरी निश्पक्ष्था के साथ जाच हो और इस यंग अधिकारी के साथ निया हो अगर इसने अपरात किया तो बिल्कुल इसको कड़ी से कड़ी सर्जा होनी चाहिए क्योंकि देश से उपर कोई नहीं होता है निशान अगरबाल एक सबक है युवाओं के लिए कि इस तरह के काड़े में वह लोग लिए ना होए क्योंकि इससे देश की परतिष्ठा को नुक्सान पहुंचता है और अगर आप information share करते हैं कहीने कहीने अपने पूरे देश को खत्रे में डाल रहे हैं तो इसा दिखारी को पर बिलकुल कड़ी से कड़ी कारवाई होनी चाहिए आप अभी के लिए इतना ही मैं आगे भी इस तरह के बाते इस तरह के स्टडी करके मैं आपके समख्ष रखूंगा आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भोलिए और आइकन बटन को दबाईए ता यशि सया थाथ नौ यilot्सो रहिए थाफ बारा चैनल सब्सक्राइब करना है झाल भोलिए आपके स्ब्सक्राइब करहिस्गों तो रसा इसनो ग्लिए अपकूश। हो रसे पाछिए एत्स।